दिन सोलह तारीख को हम उसका मोबाइल पकड़े और सत्रह तारीख को वो घर से निकल गई बेटी को लेकर।
हाँ। हम्म।
तो अभी तो एक लड़का पे शक है सर, दानापुर घर है उसका नाम बिल्ला कुमार है, एक नंबर वो क्या बोलते हैं स्माइकर है, उसका घर दानापुर में है।
हाँ। हाँ। तो दानापुर से ये हाजीपुर आता था मिलने के लिए?
नहीं, उस दिन हो सके वो आया होगा जिस दिन भागी है उसको ले गया होगा।
हाँ। नहीं, अगर फिर से आ जाएगी तो आप रहेंगे साथ में?
नहीं, समाज जो बोलेगा हम वो करेंगे, अपने मुताबिक कुछ नहीं करेंगे, क्योंकि समाज हमें आगे चल के दबाव देगा कि इसको क्यों तुम रखा, ये फिर भाग जाएगी, इस वजह।
अच्छा। हाँ। हम्म। हम्म। अभी हमारे साथ बिहार के हाजीपुर के छोटी यूसुफपुर के रहने वाले सोनू कुमार हैं और इनके पत्नी जो हैं एक लड़के के साथ भाग के फरार हो गई है और अपने तो भागी ही भागी, साथ में इनके एक बच्ची थी, उस बच्ची को भी लेकर के वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ भाग गई है। ये सोनू जी हैं और काफ़ी परेशान है अपने पत्नी को लेकर के, क्योंकि इनकी पत्नी जो है किसी लड़के के साथ भाग गई है। अब बाकी आगे का मामला क्या है, किस लिए भागी है, क्यों भागी है, विशेष जो है इनसे जानेंगे क्या हुआ था।
सर उस दिन सोलह तारीख को हम उसका मोबाइल पकड़े और सत्रह तारीख को वो घर से निकल गई बेटी को लेके।
हाँ। हम्म। हम्म, बेटी को लेकर के भाग गई।
जी जी।
आप क्या करते हैं?
हम ऑटो चलाते हैं।
कितना साल पहले शादी हुआ था?
तेरह साल पहले।
तेरह साल पहले आप दोनों का शादी हुआ।
जी जी।
कहाँ शादी हुआ था?
मंदिर में।
मतलब गांव कौन सा है?
बेगूसराय बेगूसराय।
बेगूसराय शादी हुआ था।
जी।
पूरा रीति रिवाज से शादी हुआ था।
हाँ, रीति रिवाज से शादी हुआ था।
तो भागी क्यों?
अब इसका पता नहीं क्यों भागी ना भागी, हम तो आए तो घर में थी भी नहीं कि पूछे उसे कि क्यों मैं चली गई चाहे नहीं।
हाँ। हाँ। हाँ।
जिस दिन पकड़े मोबाइल उस दिन से चार पाँच दिन पहले, चार पाँच दिन पहले हमसे बोल भी नहीं रही थी और सत्रह तारीख को घर से निकल भी गई।
हम्म, वहाँ देख के लिए। हाँ। तो आप ये बताइए कि आ, आपको पहले से मालूम था कि वो किसी लड़के से बातचीत करती है?
नहीं नहीं, ऐसा कोई बात नहीं, पहले से कुछ मालूम नहीं था कि किसी से बात उत करती है।
हम्म। पहले से कोई मालूम नहीं था। तभी तो बोल रहे कि मोबाइल पकड़े थे।
नहीं नहीं। तो मोबाइल पकड़े हम उसको बात करते हुए ना, हमें पहले से पता रहता तो कुछ करते ना, लेकिन उसी दिन हमें पता हुआ कि मोबाइल इसके पास है।
हाँ। हाँ।
हम सोलह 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 तारीख को और सत्रह तारीख को वो भागी।
किस दिन? जिस दिन भागी? हाँ। अच्छा, सोलह तारीख को मालूम चला कि ये किसी से बात कर रही है, बातचीत करती है, मोबाइल को रंगे हाथों बात करते हुए पकड़ लिया आप, और उसके बाद अगले दिन वो फरार हो गई।
हम्म। हम्म हम्म। पकड़ लिए, फरार हो गई, सत्रह तारीख को चली गई हमारी बेटी को लेके।
हाँ, तो अपना कपड़ा बत्ता सारा कुछ लेके गई है कैसे?
हाँ, कपड़ा लगा सब लेके गई है।
फिर उसके बाद कभी बातचीत नहीं हुआ?
नहीं नहीं, अभी तक उसको हम देखे भी नहीं है ना कभी बात हुआ है।
हम्म। न देखे न बातचीत हुआ, वो गई तो फोन भी नहीं की।
नहीं नहीं, कभी नहीं रिटर्न, अभी तक कहीं से फ़ोन भी नहीं आया है।
अच्छा, आ, आपको ये मालूम है कि किसके साथ भागी, कहाँ भागी, ये कुछ नहीं मालूम है?
कि अब भागी तो अभी तो एक लड़का पे शक है सर, दानापुर घर है उसका नाम बिल्ला कुमार है, एक नंबर वो क्या बोलते हैं स्माइकर है, उसका घर दानापुर में है।
हाँ। हाँ। तो दानापुर से ये हाजीपुर आता था मिलने के लिए?
नहीं, उस दिन हो सके वो आया होगा जिस दिन भागी है उसको ले गया होगा।
हाँ। अच्छा अच्छा।
हम इतना तो नहीं जान रहे, लेकिन हो सके वो आया होगा।
ओ।
अच्छा ये बात बताइए कि आप यहाँ हाजीपुर में रहते हैं ज़्यादातर कि कहीं और रहते हैं?
हम तो हाजीपुर में ही रह रहे हैं तो लेकिन कुछ दिन पहले हम छुट्टी, बच्चों लोग का छुट्टी था तो उसको ले गए थे।
हम्म। हम्म।
वहीं पर उसको लगता है कांटेक्ट बना होगा उससे।
कहाँ ले गए थे?
दानापुर।
दानापुर किस लिए? घूमने के लिए?
घूमने के लिए, वहाँ रहने के लिए कि बच्चों लोग के साथ में रह लेगी, मन फिसल जाएगा थोड़ा सा।
हाँ।
उसी बीच में उससे उससे क्या हुआ नहीं हुआ भगवान जाने।
तो वहाँ पर किराया लेकर रह रहे थे आप?
हाँ डेरा है वहाँ पर भी हमारा।
अच्छा डेरा खरीदे हुए हैं कि किराए पर लेकर रह रहे हैं?
किराए पर है।
किराए पर है।
हम्म।
तो टेंपू यहाँ चलाते हैं कि आप पटना में?
हम टेंपू बात ही हाजीपुर में ही चलाते हैं।
अच्छा वहाँ पर किराया लिए थे और उसी दरमियान उसको हो सकता है किसी से जैसा आप कह रहे हैं और वो फरार हो गई।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। फरार हो गई।
ज़रा सोचिए तेरह साल की पहले तेरह साल पहले शादी हुआ इनका और उसके बाद जो है ये ये चीज़ सुनने को मिल रहा है। अभी और बच्चे हैं कि एक ही बच्चे था?
नहीं, दो बेटी और है हमारे पास।
दो बेटी और है।
जी।
वो पढ़ाई करती है कि छोटी है एकदम?
ना ना, पढ़ रही है।
कितने बच्चे? तीन मिला तीन बच्चे हुए सब मिला के।
तीन बच्ची, तीन बेटियाँ ही हैं।
हाँ तीन बेटियां ही हैं।
हम्म।
उसमें से एक वो कितने साल के बच्चे?
सात सात साल की बच्ची को ले गई है। उस जी जी।
सात साल के बच्चे को लेकर चली गई। तो वो आ, सबसे पहली बच्ची थी कि आ, सबसे बड़ी वाली कि सबसे छोटी वाली?
छोटी वाली है।
सात साल की जो है वो सबसे छोटी थी और बाकी जो है बड़ी बड़ी है।
जी। जी जी।
तो ये कुछ भी नहीं मालूम है कि कहाँ गई क्या किया।
कोई पता नहीं है कहाँ पर है अभी तक।
क्या चाहते हैं आप अब?
हम अपने बच्चे का रिकवर चाहते हैं। जनता से यही अनुरोध है कि हमारे बच्चे को रिकवर किया और ये बरामद करवा दिया जाए।
हम्म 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 और पत्नी को?
पत्नी को भी बच्चा आएगा तो फिर पत्नी तो आएगी आएगी, और नहीं तो बत्ती पत्नी आएगी तो बच्चा आएगा।
हाँ। अच्छा पत्नी अगर फिर से आ जाएगी तो आप रहेंगे साथ में?
नहीं, समाज जो बोलेगा हम वो करेंगे, अपने मुताबिक कुछ नहीं करेंगे, क्योंकि समाज हमें आगे चल के दबाव देगा कि इसको क्यों तुम रखा, ये फिर भाग जाएगी।
अच्छा। हाँ। हम्म हम्म।
इस वजह से समाज जो बोलेगा हम वही करेंगे।
यानी कि फिर से पंचायती करवाएंगे?
हाँ, समाज के अनुसार हम चलेंगे।
हम्म समाज के अनुसार चलेंगे।
जी।
अच्छा अभी पत्नी आपको भाग गई होगी तो बहुत सारा ताना भी सुनने को मिलता होगा, बहुत सारे लोग बोलते भी होंगे।
अब देखिए, अब ऐसा घर में कोई कांड ही कर दिया है तो कोई बोलेगा तो हमें उससे क्या है, हमें तो सुन के रहना है, क्योंकि गलती हम में है।
हम्म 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 हम्म।
जो बोल रहे हैं तो वो गलती नहीं किए हैं।
पहले से कोई आपका शिकायत भी रहता था क्या पत्नी को कि आप आ, कुछ ऐसे नहीं दिखते हैं, अच्छे नहीं हैं, चाहे तो आप मतलब कि उसके लायक नहीं है, आप उनको ज़रूरत को पूरा नहीं करते हैं जो उसको चाहिए, घूमना फिरना जो भी चीज़ है।
ना ना, ऐसा कोई बात नहीं था।
हाँ।
मतलब देखिए, ऐसा कोई बात नहीं था, लेकिन हमें लगता था कि वो ज़्यादा घूमने फिरने वाली अपने मन में सोच रही होगी, अब क्या है ना है वो जाने।
हाँ। हम्म, हाँ हाँ। हाँ हाँ।
आगे हमें कुछ उसके बारे में भी पता नहीं है।
हम्म। क्या नाम था आप, आपकी पत्नी का?
उपासना देवी।
अच्छा आपकी पत्नी का नाम उपासना देवी है और वो जो बच्ची जिसका जो भागी साथ में बच्ची जो गई है वो?
श्रेया कुमारी या मुनिया कुमारी।
दो बच्ची?
नहीं, एक ही है लेकिन दो नाम है उसका।
अच्छा श्रेया और मुनिया।
हम्म।
तो देखिए ये हैं सोनू ने बताया, ये हैं सोनू कुमार जिनकी पत्नी जो है किसी लड़के के साथ भाग गई है, ऐसा इनको कहना है।
हम्म।
तो भागी है तो पैसा कौड़ी कुछ लेकर के भागी है कि ऐसे ही चली गई है?
अब देखिए जेब में से चुरा के रखती होगी वो अलग बात है, लेकिन हम तो अपने सामने उसको पैसा कौड़ी नहीं देते थे, टोटल सामान ला के ही देते थे, जो मांगती थी हम ला के देते थे।
हाँ हाँ। अच्छा तो आ, मतलब कुछ और जेवर उवर ये सब कुछ नहीं लेकर, सब लेके चली गई है।
हाँ जेवर वगैरह सब ली हुई है, टोटल ली हुई है।
अच्छा।
कान में का है मंगलसूत्र है, पायल है, टोटल सब टोटल लेके लेके गई हुई है।
हम्म हम्म सब लेके चली गई। सोचिए सब लेके भागी गई, बचा क्या?
कुछ नहीं।
हाँ। तो आगे, आगे आप चाहते हैं कि आपकी पत्नी मिले, आपकी बच्ची मिल जाए, उसके बाद आपको जो समाज कहेगा उस अनुसार आप चलेंगे, है ना?
हम्म हम्म। जी जी।
एफआईआर किए हैं?
एफ आई आर किए हैं, लेकिन अभी तक रिसीविंग कहीं से रिसीविंग नहीं मिला है अभी तक।
प्रशासन कार्रवाई नहीं कर रही है, एफआईआर ले ही नहीं रही है।
नहीं नहीं। नहीं नहीं ले ले रही है।
कहाँ पर एफआईआर करने जा रहे हैं आप?
अपने थाना पे गए थे, वहाँ पे रिसीविंग नहीं ना, ना लिया ना रिसीविंग अभी तक मिला है।
हाँ थाना। हाँ। कितने बार थाना में गए?
हम तो थाना में लगता है कि आठ दिन से चक्कर काट रहे हैं।
कितना दिन हुआ ये सब चीज़ हो, हुए हुए पत्नी को भागे हुए?
डेढ़ महीना वाला होने वाला है अभी।
डेढ़ महीना पत्नी को भागे हुए हो गया, लेकिन अभी तक आपको पत्नी को वो जो एफआईआर कर रहे हैं वो एफआईआर हो नहीं रहा है।
नहीं नहीं हो रहा है।
ज़रा सोचिए, ऐसा तो विडम्बना है। समस्या जब हो रहा है तो उसका निदान करने के लिए पुलिस प्रशासन भी आगे नहीं आती है। इनकी पत्नी भाग गई है, ज़रा सोचिए कि पत्नी भाग गई तो ये गए थाना में एफआईआर करवाने के लिए कि मेरी पत्नी भाग गई है, तो एफआईआर नहीं हो रहा है। अगर वही पत्नी कहीं खो जाती का या कुछ हो गया ऐसा घटना हो जाता तब भी एफआईआर नहीं लिया जाता, तब भी एफआईआर नहीं लिया जाता। कैसा है हमारा बिहार है, कैसा हमारे बिहार में ये सब चीज़ें हो रहा है, प्रशासन भी कड़ी एक्शन नहीं लेती है। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी आपको क्या कुछ करना है आप अपना प्रतिक्रिया दे सकते हैं। आप देख रहे थे CKTV India news, chitranjan kushwaha के साथ हाजीपुर से। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।